Hello guys, welcome to study hard, बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। EVS हम पढ़ा रहे थे तो EVS में भारत का संविधान भी एक प्रमुख पार्ट है, क्योंकि लास्ट ईयर से दो तीन सालों में देखा जाए UPTET में तो छः से सात क्वेश्चन जरूर आते हैं, तो इसको हम छोड़ नहीं सकते, ठीक है। तो इसलिए मैं आपके लिए आया हूँ भारत का संविधान, क्योंकि ये भी हम पैरेलल में लेके चलेंगे, so that easily course cover हो जाएगा पूरा EVS का, ठीक है। और शाम को इंग्लिश या इंग्लिश का वीडियो आएगा, हिंदी का नहीं, इंग्लिश का आएगा। जो लोग इंग्लिश जिनका सब्जेक्ट होगा सेकंड सब्जेक्ट, वो लोग उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो चलिए हम बात करते हैं भारत का संविधान से। तो जैसा कि ये वीडियो होगा इसमें पूरा डिटेल में पढ़ाया जाएगा और इसके बाद मैं इसी वीडियो समय जितने प्रश्न बन सकते हैं वो सारे प्रश्न लेके आऊँगा आपके लिए, ठीक है। क्योंकि ये वीडियो लंबा हो जाता, इसी में अगर मैं प्रश्न डाल देता तो, तो इसलिए आप ये वीडियो जो ये वीडियो है पूरा आप अंत तक देखें, सो that आप जो नेक्स्ट जो वीडियो आएगा उसमें जो प्रश्न होंगे वो आप पूरी तरह से अच्छी तरह से सॉल्व कर पाओगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। संविधान क्या है सबसे पहले तो संविधान उन लिखित या अलिखित नियमों या कानूनों का समूह है जिसके कोई राज्य, देश या संगठन अभिशासित होते हैं। कहने का मतलब दोस्तों ये कि पहले तो हमें बेसिक फंडामेंटल्स समझने होंगे संविधान के, तो पहले हमें जानना होगा कि संविधान है क्या। तो संविधान किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का हो सकता है, चले भले वो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन हो, बीसीसीआई जो क्रिकेट को कंट्रोल करता है उसका भी अपना संविधान है, ठीक है। आईसीसी जो इंटरनेशनल क्रिकेट को कंट्रोल करता है उसका भी संविधान है। तो संविधान सेट्स ऑफ रूल्स होते हैं, ठीक है, कुछ प्रोटोकॉल्स, नियम कानून जिनके द्वारा कोई ऑर्गेनाइजेशन हो या संगठन, कोई देश या राज्य जो है चलता है। इसी प्रकार भारत का भी एक जो भारत देश हमारा चलता है, पूरा जो मशीनरी है वो कैसे चलती है उसके लिए भारत का संविधान है, ठीक है। एक रिटन डॉक्यूमेंट है जिसको बोलते हैं भारत का संविधान। तो होप आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि संविधान के प्रकार कैसे होते हैं, ठीक है। कुछ प्रकार वो डिपेंड करता है हम किस प्रकार उसको कैटेगराइज कर रहे हैं। अगर हम मेनली इसी प्रकार से कैटेगराइज करते हैं इसको, तो इस प्रकार से दो प्रकार का संविधान होता है, एक लिखित संविधान और एक अलिखित संविधान। लिखित संविधान में आता है भारत, अमेरिका, नेपाल जैसे देशों का संविधान, ठीक है। एक दो परीक्षाओं में मैंने देखा है प्रश्न पूछे गए हैं कि इनमें से किस देश का संविधान अलिखित है। तो अलिखित संविधान ब्रिटेन, इजराइल, न्यूजीलैंड। लिखित संविधान का मतलब होता है कि एक कंस्टिट्यूएंट असेंबली, एक संविधान सभा का गठन हुआ पहले, उसके बाद उसने संविधान लिखा एक निश्चित समय में, उसको समय दिया गया कि दो साल ढाई साल में लिख दो, ठीक है, उसने जो है बनाया। और अलिखित संविधान में कोई संविधान सभा नहीं बनी, लेकिन उन देशों का भी संविधान है और लिखा हुआ है। अलिखित का मतलब ये नहीं है कि इसे हवा में है, ठीक है, उनका भी लिखा हुआ है, उनकी भी बुक है, लिखा हुआ है, बट संविधान सभा में नहीं लिखा। जैसे जैसे परंपरा के हिसाब से नियम कानून जुड़ते चले गए, वहाँ पे जो है वो चीज़ें उसमें जुड़ती चली गई धीरे धीरे। तो इस प्रकार का जो संविधान होता है अलिखित संविधान, वो उन देशों में ज़्यादा कारगर होता है जो डेवलप्ड कंट्रीज होते हैं, जहाँ पे सभी को संविधान की नॉलेज होती है और ठीक है, अपने यहाँ पे इस प्रकार का संविधान नहीं सक्सेस हो पाएगा। तो चलिए बात करते हैं हाँ, इसमें पॉइंट ध्यान देने वाली बात है कि ये प्रश्न बहुत पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सा संविधान, किस देश का संविधान अलिखित है, तो उसमें अक्सर ब्रिटेन जो है रहता है, ठीक है। तो ब्रिटेन का संविधान जो है अलिखित संविधान है, अमेरिका का संविधान लिखित संविधान है। ऐतिहासिक पृष्ठभूमि देख लेते हैं अपने संविधान की कि किस प्रकार से संविधान बना, कि रातों रात बन के तैयार हो गया क्या, ऐसा तो कुछ होता नहीं कभी, है ना। तो जब यहाँ पे अंग्रेज शासन करते थे हमारे देश में, तो उनके भी कुछ नियम कानून थे, कुछ नियम कानून कायदों से ही वो शासन करते थे और समय समय पर ब्रिटिश पार्लियामेंट में एक्ट पारित होते रहते थे, जिससे कि भारत देश का शासन चलता था, ठीक है। उसी प्रकार एक सबसे पहले एक्ट जो चालू किया, ए, पारित हुआ था वो था रेगुलेटिंग एक्ट 1773 में। तो इसके बारे में ज़्यादा नहीं बताऊंगा क्योंकि आपका सब्जेक्ट इतिहास नहीं है, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा एक डीप आइडिया होना ज़रूरी है क्योंकि यहाँ से भी प्रश्न निकल के आ जाते हैं। तो दोस्तों जी जो ये एक्ट था, तो सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कलकत्ता में हुई थी। तो जो आज की सुप्रीम कोर्ट है उस प्रकार से तो नहीं थी, कलकत्ता में उसका दायरा था और बहुत इसमें डिफरेंसेस थे, लेकिन एक आइडिया मिला। जैसे आज का सुप्रीम कोर्ट है तो आइडिया समझो 1773 में मिलना स्टार्ट हो गया था हमें, ठीक है, कि इस प्रकार का कोर्ट होना चाहिए। तो मेरा बताने का मकसद ये था कि धीरे धीरे किस प्रकार इवोल्यूशन हुआ संविधान का। फिर उस 1813 का चार्टर अधिनियम आया, 1833 का चार्टर एक्ट, ठीक है। फिर उसके बाद 1909 में आया था मार्ले मिंटो सुधार, ठीक है। 1919 में आया था भारत शासन अधिनियम, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो इसमें 1919 का जो भारत शासन अधिनियम था, इसमें द्विसदनीय व्यवस्था की शुरुआत की गई थी, प्रत्यक्ष निर्वाचन की शुरुआत की गई थी, ठीक है। इस प्रकार आज आज होता है उस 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 हिसाब से तो नहीं था, लेकिन कुछ स्टार्टिंग जस्ट हुई थी। और मैं सबसे इंपॉर्टेंट बात करना चाहूँगा 1935 का भारत शासन अधिनियम, इसको बिल्कुल रट लो आप, ठीक है। 1935 का भारत शासन अधिनियम ये बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है क्योंकि एक बहुत बड़ा डॉक्यूमेंट था ये, ठीक है, ब्रिटेन की गवर्नमेंट द्वारा पारित हुआ था। लेकिन इसमें बाद में भारत में तो शासन नहीं हो पाया इसके द्वारा ज़्यादा, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये रही कि जब भारत का संविधान बना तो सबसे ज़्यादा जो प्रभाव है इसी डॉक्यूमेंट का है, ठीक है। तो अगर ये प्रश्न पूछा जाता है कि भारत के संविधान में सबसे ज़्यादा प्रभाव किसका है, तो 1935 का भारत शासन अधिनियम है। इसके हिसाब से कुछ जो संविधानकार उन्होंने तो ये बताया कि लगभग दो तिहाई जो है धाराएं हैं हूबहू वैसे ही उठा ली गई हैं। दो तिहाई संविधान का जो हमारा वर्तमान में संविधान है उसका दो तिहाई भाग लगभग भारत शासन अधिनियम 1935 का ही रूप है, ठीक है। तो ये याद रखना आप। अब संविधान का निर्माण होता कैसे है, तो जब संविधान का निर्माण होता है तो उसके पहले थोड़ी भूमिका बननी स्टार्ट होती है। तो वो भूमिका बनाई सबसे पहले एम एन रॉय ने, ठीक है, कम्युनिस्ट पार्टी के नेता थे। 1934 में इन्होंने बोला कि जो भारत का संविधान होगा वो संविधान सभा के द्वारा बनाया जाएगा, ठीक है। और फिर 1938 में जवाहरलाल नेहरू जी ने बोला कि जो संविधान सभा का गठन होगा वो वयस्क मताधिकार द्वारा होगा, ये नहीं कि कोई भी संविधान सभा में आ जाएगा, समझ गए ना आप। तो इस प्रकार से ये आपको याद करने की जरूरत नहीं है, कभी-कभी प्रश्न आते हैं, लेकिन उम्मीद नहीं करता हूँ कि UPTET में इससे प्रश्न आएंगे, ठीक है। अब सबसे पहले ये तो दो लोगों ने बोल दिया, फिर उसके बाद ब्रिटेन से क्रिप्स मिशन भारत आया, ठीक है, सर स्टेफर्ड क्रिप्स के अध्यक्षता में। इस मिशन ने क्या बोला कि द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद में जो है भारत को आज़ाद कर दिया जाएगा और उसकी संविधान सभा का गठन कर लो और संविधान बनाना स्टार्ट कर दो, ठीक है। लेकिन इसको मुस्लिम लीग ने मना कर दिया, उसने बोला कि पाकिस्तान चाहिए मुझे, और कांग्रेस ने भी मना कर दिया क्योंकि गांधी जी ने बोला कि पोस्ट डेटेड चेक है, अब पता नहीं द्वितीय विश्व युद्ध कब समाप्त होगा, ठीक है। और उस समय हालत बुरी थी इंग्लैंड की, ब्रिटेन की, तो गांधी जी ने बोला तो पोस्ट डेटेड चेक है और जिसका बैंक दिवालिया हो चुका है। इस तरीके के स्टेटमेंट भी परीक्षा में पूछे जाते हैं, तो ये भी आप याद रखना, ठीक है। क्रिप्स मिशन के लिए गांधी जी ने ये स्टेटमेंट दिया था, तो इसको वापस जाना पड़ा। फिर उसके बाद फाइनली जो है 1946 में, इस समय तक देखो अब द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हो चुका था, ठीक है, अगस्त में, अगस्त 1945 में द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हो चुका था। उसके बाद 1946 में कैबिनेट मिशन भारत आया, तो इस कैबिनेट मिशन में भी स्टेफर्ड क्रिप्स जो है थे, पैथिक लॉरेंस और ए बी अलेक्जेंडर, तीन लोग थे। इन्होंने एक भूमिका बनाई कि किस प्रकार से भारत में संविधान सभा का गठन होगा और कैसे संविधान का निर्माण होगा, ठीक है। ये पूरी प्रक्रिया के बारे में कैबिनेट मिशन बताता है। तो ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि भारत का संविधान किसके तहत, भारत का संविधान का निर्माण किसके तहत हुआ, तो without any doubt cabinet mission के तहत हुआ। और कैबिनेट मिशन में अगर आप ज़्यादा पढ़ना चाहते हो तो याद कर लेना, स्टेफर्ड क्रिप्स, पैथिक लॉरेंस और ए बी अलेक्जेंडर तीन लोग थे, ठीक है। तो जो कैबिनेट मिशन था इसने बताया कि जो संविधान सभा बनेगी, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनेगी, उसमें तीन सौ नवासी सदस्य होंगे टोटल, ठीक है, जिसमें प्रांतों से दो सौ बानवे सदस्य लिए जाएंगे और चीफ कमिश्नरी क्षेत्र से चार और देसी रियासतों से तिरानवे। देसी रियासतें दोस्तों उस समय वो होती थी जिन पे राजा शासन करता था, हालांकि वो इनडायरेक्टली करता था, डायरेक्टली तो ब्रिटेन की गवर्नमेंट मतलब डायरेक्टली नहीं करती थी ब्रिटेन की गवर्नमेंट, ठीक है, मतलब उनको अनेक्स नहीं किया था, अपने साथ मिलाया नहीं था, बस नाम मात्र का राजा रखते थे। इससे ये पता चलता था लोगों को कि यहाँ हमारा राजा भी है, राजा हमारा है, ठीक है, सो that कोई बगावत वगैरह ना हो। तो वो देसी रियासतें थी। तो ये जो है अगर आप याद कर सकते हो तो ज़रूर याद कर लेना। तीन सौ नवासी सीटें थी, प्रांतों में दो सौ बानवे, चीफ कमिश्नरी में चार और देसी रियासतों में तिरानवे सीटें थी। अब चुनाव हुए, ठीक है, कि कौन कौन आएगा। अब चुनाव की प्रक्रिया में ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, लेकिन वयस्क मताधिकार द्वारा नहीं हुए थे, मतलब और प्रत्यक्ष चुनाव भी नहीं हुए थे, ठीक है, सॉरी प्रत्यक्ष मतदान नहीं हुआ था, अप्रत्यक्ष रूप से हुए थे। प्रत्यक्ष वो होता है कि जैसे अभी लोकसभा के चुनाव हुए और सभी ने वोट डाले, अठारह साल से ऊपर जो भी लोग थे, इसको बोलते हैं प्रत्यक्ष निर्वाचन। और प्रत्यक्ष निर्वाचन, अप्रत्यक्ष निर्वाचन वो होता है जैसे राज्यसभा के सदस्य चुने जाते हैं, मतलब राष्ट्रपति जैसे चुना जाता है। तो राष्ट्रपति कैसे चुना जाता है कि जो हमारे द्वारा सदस्य चुने हुए गए हुए हैं वही लोग राष्ट्रपति का चुनाव करते हैं आगे, ठीक है। तो इसमें जो है जो प्रांतों की विधानसभाएं थी उस समय बनी हुई थी, तो उन्होंने जो है संविधान सभा के लोगों का चयन किया, ठीक है। इसमें कांग्रेस को मिली एक दो सौ आठ सीटें, मुस्लिम लीग को तिहत्तर और अन्य को पंद्रह। बहुत सी देसी रियासतें से उनकी सीटें नहीं भर पाई क्योंकि उनको लग रहा था कि अगर हम लोग शामिल हो जाएंगे तो हमारा राजा की पदवी चली जाएगी, ठीक है। चलो अब दो, अब एक चीज़ और है कि जो हमारी संविधान सभा थी दोस्तों, इसमें सभी समुदाय के लोग मौजूद थे, ठीक है, लेकिन दो लोग मौजूद नहीं थे उस समय के जो इम्पोर्टेंट व्यक्ति थे सबसे, एक तो महात्मा गांधी और दूसरा मोहम्मद अली जिन्ना। महात्मा गांधी इसलिए नहीं थे क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान का बंटवारा हो, ठीक है, उस वजह से जो है उन्होंने दरकिनार किया था। और मोहम्मद अली जिन्ना इसलिए नहीं गए थे क्योंकि उस समय वो चाहते थे कि दो संविधान सभाओं का गठन हो, एक पाकिस्तान के लिए और एक हिंदुस्तान के लिए, ठीक है। अब संविधान सभा की कार्यप्रणाली, कैसे किस प्रकार संविधान सभा ने काम किया और संविधान बना के हमको दिया। तो सबसे पहली बैठक इन्होंने की, सबसे पहली बैठक इन्होंने की 9 दिसंबर 1946 को। मुस्लिम लीग ने इसका बहिष्कार किया क्योंकि उस समय बोल रहा था कि मुझे एक अलग पाकिस्तान चाहिए, ठीक है। तो सिर्फ जो पहली बैठक हुई थी इसमें सिर्फ 211 सदस्यों ने भाग लिया और फ्रांस की तर्ज पर सबसे जो वरिष्ठ सदस्य थे उस समय डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, उनको संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, कि किसको अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। दोस्तों अभी मैंने हाल ही में एक प्रश्न देखा था, आई थिंक ये सुपर टेट में आपके आया था, ठीक है, उसमें लिखा था कि प्रथम अध्यक्ष संविधान सभा के कौन थे। तो अगर प्रथम अध्यक्ष आता है ना तो फिर ये नहीं देखा जाता कि कौन अस्थायी था और कौन स्थायी था, तो प्रथम अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ही होंगे, ठीक है। अध्यक्ष तो बने, भले वो अस्थायी हो या स्थायी हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर ये आता है कि अस्थायी अध्यक्ष कौन थे प्रथम, तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा तो होंगे ही। अगर स्थायी आता है तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद होंगे, जिनकी चर्चा हम आगे करते हैं, ठीक है। अब ग्यारह दिसंबर, नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को पहली बैठक हुई थी और ग्यारह दिसंबर छियालीस को फिर से लोग मिले, जिसमें जो है स्थायी अध्यक्ष का चुनाव किया गया, जिनको डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष चुना गया, एस सी मुखर्जी को उपाध्यक्ष चुना गया, बी एन राव को संवैधानिक सलाहकार कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर को के रूप में चुना गया, ठीक है। तो ये तीन जो पोर्टफोलियो थे बहुत इंपॉर्टेंट थे, इनको रट्टा मार लो बिल्कुल, ठीक है। अब हम बात करते हैं उद्देश्य प्रस्ताव एक आया था। अब ग्यारह दिसंबर को चुनाव हो गया, फिर उसके बाद तेरह दिसंबर को पंडित नेहरू ने एक उद्देश्य प्रस्ताव रखा, ठीक है। उस उद्देश्य प्रस्ताव का ये था मतलब कि किस प्रकार हमारा संवैधानिक ढांचा होगा, ठीक है, उसकी क्या उसका आगे किस प्रकार से हम बनाएंगे और किस प्रकार से काम करेंगे, क्या बेसिक मूलभूत फंडामेंटल्स होंगे, ठीक है, क्या फंडामेंटल्स होंगे हमारे संविधान के, इस पे जो है चर्चा करी गई। इसी का परिवर्तित रूप प्रस्तावना है। आपको पता होगा कि हमारे संविधान में प्रस्तावना है, ठीक है। तो जो उद्देश्य प्रस्ताव था इसी से मिलता जुलता हमारा प्रस्तावना बनाया गया है, समझ गए।
तो अब अगर प्रश्न आता है कि जो उद्देश्य प्रस्ताव किसने पारित, किसने जो है कौन लेके आया था संविधान सभा में, तो वो जवाहरलाल नेहरू लेके आए थे, ठीक है। उसमें करीब नौ नौ दिन की बहस हुई थी। नौ दिन के बहस को बाईस दिसंबर को पारित कर लिया गया था, बाईस दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। अब भारत का स्वतंत्रता अधिनियम पारित हो जाता है इसी बीच में, ठीक है। आपने गौर किया होगा कि नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा की बैठक शुरू हो गई थी, लेकिन उस समय हम आज़ाद नहीं थे, ठीक है। अब पंद्रह अगस्त को हम हो गए आज़ाद। तो अब यहाँ पे क्या होता है कि दो देश बन गए, तो संविधान सभा में भी परिवर्तन होगा, तो कुछ सदस्य पाकिस्तान चले गए, ठीक है। तो जब टोटल सदस्य संख्या रह गई दो सौ निन्यानवे, ठीक है, दो सौ छियानवे थी पहले प्रांतों की, वो घट के रह गई दो सौ उनतीस, और तिरानवे थी जो देशी रियासतों की, वो घट के रह गई सत्तर, ठीक है। तो ये घट गए क्योंकि बहुत सदस्य पाकिस्तान चले गए, हमारे देश का एक हिस्सा बट गया। अब यहाँ मैं बात करना चाहूँगा कि संविधान सभा ने संविधान तो बनाया ही, साथ में और कौन से कार्य किए, बहुत प्रश्न आते हैं यहाँ से, ठीक है, अभी आजकल आ रहे हैं। तो दोस्तों संविधान सभा संविधान बनाने का तो काम करती थी, और साथ में वो विधायिका का भी काम करते थे। विधायिका का मतलब क्या होता है, कानून बनाने का, क्योंकि उस समय कोई संसद तो थी नहीं, ठीक है। तो यही लोग हैं एक तरह से संसद का भी काम करते थे, तो दो काम करते थे। तो इनकी दो प्रकार से बैठकें होती थी। जब संविधान सभा के रूप में जिनकी बैठक होती थी तो उसकी अध्यक्षता डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद करते थे, लेकिन जब बैठक एक विधायिका यानी संसद के रूप में, संसद तो नहीं कह सकते, मतलब एक लेजिस्लेटिव थी विधायिका, उसके रूप में जब ये बैठते थे तो उसके अध्यक्षता करते थे गणेश वासुदेव मावलंकर, ठीक है, तो जो कि पहले लोकसभा के अध्यक्ष थे, समझ गए ना। तो ये विधायिका का भी काम करते थे। इसके अलावा इसने क्या किया, इसने 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को जो हमारा राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा उसको अपनाया। ये बताया गया कि ये हमारा राष्ट्रीय ध्वज होगा। 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रगान एवं राष्ट्रगीत को भी इसने अपनाया, और 24 जनवरी 1950 को राजेंद्र प्रसाद के रूप में पहला राष्ट्रपति इन्होंने चुना। अब 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू हो गया, तो उसके बाद भी ये काम करती रही। कैसे? क्योंकि जो जनरल इलेक्शन हुए थे, ठीक है, आम चुनाव हुए थे, वो हुए थे उन्नीस सौ इक्यावन बावन में, ठीक है। तो तब तक जो है ये एक विधायिका का रूप का अंतरिम संसद के रूप में जो है काम करती रही, नहीं तो देश कौन चलाएगा, ठीक है, अंतरिम संसद के रूप में ये काम करती रही। तो दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन में हमारा संविधान तैयार हुआ, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। टोटल ग्यारह बैठकें हुई, साठ देशों के संविधान का अवलोकन किया गया। जो आपके संवैधानिक सलाहकार थे बी एन राव, जो मैं पिछले अभी स्लाइड में बताया मैंने, तो वो साठ देशों में गए थे और वहाँ का संविधान इकट्ठे कर करके लाए थे। उसके बाद उसका निचोड़ निकाल के, और जो भारत शासन अधिनियम था, पुराने एक्ट थे, उनसे निचोड़ निकाल के एक ड्राफ्ट कम जो है तैयार किया गया, ठीक है, ड्राफ्ट संविधान तैयार किया गया। उस ड्राफ्ट संविधान में जो है फिर प्रारूप समिति थी, एक ड्राफ्टिंग कमेटी, ठीक है, उसने जो है और काट छांट के फिर उसमें जो है बहस होके फिर फाइनली संविधान हमारा तैयार हुआ। तो कुल टोटल चौंसठ लाख रुपए लगे इसमें। चौबीस जनवरी को इनकी आखिरी बैठक हुई थी और इसी चौबीस जनवरी के दिन इन्होंने राष्ट्रगीत, राष्ट्रगान और राष्ट्रपति को चुना था, ठीक है।
अब ये देखो मैंने पहले बता दिया कि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से लेके उन्नीस सौ इक्यावन बावन के जो चुनाव हुए थे उस तक अंतरिम संसद का रूप में काम करती रही हमारी संविधान सभा, ठीक है। प्रमुख समितियां क्या थी, अब इसे संविधान बनाया गया। तो जैसे हम लोग कोई काम करते हैं, ठीक है, मान लो कोई आपके घर में प्रोग्राम होने वाला है या कोई मोहल्ले में भंडारा होने वाला है, तो हम लोग क्या करते हैं ना, काम बांट देते हैं कि तुम ये करोगे, तुम ये करोगे, तुम टेंट देखोगे, तुम ये हलवाई देखोगे। उसी प्रकार क्या होता है, जो संविधान सभा भी बनी थी तो उस समय भी समितियां बना दी गई थी, कमेटी, कि तुम ये कमेटी ये वाला पार्ट देखेगी, ये कमेटी ये पार्ट देखेगी, नहीं तो फिर काम नहीं हो पाता। तो बहुत सारी कमेटियां बनी थी। कुछ इंपॉर्टेंट कमेटियां हैं जिनकी मैं चर्चा करूं क्योंकि परीक्षा में पूछी जाती हैं। तो एक थी प्रक्रिया समिति, संचालन समिति, तो ये राजेंद्र प्रसाद इसके अध्यक्ष थे, ये याद करने की ज़रूरत है आपको। तो आप खुद से सोचो आप, फिर प्रक्रिया समिति, संचालन समिति, तो ये प्रक्रिया काम करना, संचालन करना किसका काम है, अध्यक्ष का काम है ना। तो अध्यक्ष कौन थे, राजेंद्र प्रसाद, इसलिए जो है ये राजेंद्र प्रसाद इसके अध्यक्ष थे। अब संघ समिति, संघीय संविधान समिति, ठीक है, आप खुद सोचो कि उस समय सबसे पावरफुल आदमी कौन था, जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। तो जवाहरलाल संघ शक्ति समिति, इस प्रकार से याद करो। संघीय मतलब जो यूनियन की संघ की पूरी बातें थी, मैटर्स थे, वो देख रहे थे जवाहरलाल नेहरू। और प्रांतीय संविधान समिति, राज्यों से संबंधित जो चीज़ें थी वो सरदार पटेल देख रहे थे। सेकंड पावरफुल लीडर उस समय सरदार पटेल थे। तो आप ये सोचो कि जो आपने ये भी सुना होगा कि सरदार पटेल ने कि सारी देसी रियासतों को एक एकजुट किया था, ठीक है, इसलिए स्टेचू ऑफ यूनिटी बनी इनके नाम पे। तो प्रांतीय संविधान समिति मतलब प्रांतों को ही एकजुट किया था इन्होंने, तो प्रांतीय संविधान समिति सरदार पटेल थे। इस प्रकार से आपको याद रखना है। अब हम बात करते हैं एक सबसे इम्पोर्टेंट समिति थी जिसका नाम था प्रारूप समिति। तो मैंने आपको बताया कि जो ड्राफ्ट जो कॉन्स्टिट्यूशन तैयार हुआ तो उसमें फिर चर्चा हुई, ठीक है। तो वो ड्राफ्ट तैयार किया किसने, प्रारूप समिति ने, ड्राफ्टिंग कमेटी बोलते हैं इसको इंग्लिश में, और इसके अध्यक्ष थे बी आर अंबेडकर। इसमें और छः सात आठ लोग थे सदस्य इसके, ठीक है। तो टी टी कृष्णमाचारी, गणेश वासुदेव मौल, ए, नहीं, कई ए, मुझे नाम याद नहीं आ रहे हैं, ठीक है, एन माधव राव, एन गोपालस्वामी अयंगर और दो तीन लोग थे। तो इनमें जो सबसे इम्पोर्टेंट व्यक्ति थे वो थे बी आर अंबेडकर, इसके समिति के अध्यक्ष थे। तो बहुत लोग कंफ्यूज जाते हैं जब प्रश्न पूछा जाता है कि संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे, तो वो आंख मूंद के बी आर अंबेडकर लगा देते हैं। दोस्तों संविधान सभा के जो अध्यक्ष थे पूरे संविधान सभा के, वो राजेंद्र प्रसाद थे। और उसमें एक छोटी सी समिति थी जो सबसे इंपॉर्टेंट समिति थी, ड्राफ्टिंग कमेटी, उसके अध्यक्ष तो जो है बी आर अंबेडकर थे, ठीक है, प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, ठीक है। तो ये याद रखना, बहुत गलतियां होती हैं लोगों से यहाँ पे। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान को अंगीकार किया गया, ठीक है। बहुत सारे जो प्रोविजंस थे संविधान के वो लागू किए गए और इसी दिन को संविधान सभा, संविधान दिन के रूप में अब मनाया जाने लगा है हाल ही में तीन चार साल सालों से। और औपचारिक रूप से छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को पूरा संविधान लागू किया गया। जब संविधान उस समय लागू किया गया था उस समय टोटल तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां थी। वर्तमान में अनुच्छेद जो सॉरी अनुसूचियां हैं जो ये बारह हो गई हैं, ठीक है, उसकी चर्चा हम बाद में करेंगे। तो अब एक और मोस्ट इम्पोर्टेंट स्लाइड ये देख लो आप, संविधान के स्रोत, सोर्सेज क्या थे संविधान के। संविधान के जो यहाँ से प्रश्न निकल के आते हैं, मतलब स्रोत तो देखो भारत शासन अधिनियम तो सबसे ज़्यादा था, मैंने आपको पहले बता दिया, तो सबसे पहले मैंने लिख, इसको लिखा हुआ है। अब विधि का शासन या संघीय सरकार का प्रारूप, विधायिका, कार्यपालिका, जो हमारी संसद है, ठीक है, जो हमारी कैबिनेट है, और जो विधि कानून के द्वारा शासन होता है यहाँ पे, ये जो फंडामेंटल्स हैं ये कहाँ से लिए गए हैं, ब्रिटेन से, क्योंकि उस समय ब्रिटेन का ही शासन था हमारे ऊपर। तो दूसरा अगर सबसे ज़्यादा प्रभाव देखा जाए भारत शासन अधिनियम के बाद, तो सबसे ज़्यादा प्रभाव ब्रिटेन के संविधान से ही है, ठीक है, क्योंकि ब्रिटिशर्स ही हमारे ऊपर राज कर रहे थे, तो उसी प्रकार से हम पहले ही आदी थे उन सब चीज़ों के, और वो हमारे लिए सही भी था, ठीक है। तो अभी ये लास्ट आपके UPTET में प्रश्न पूछा गया था कि विधि का शासन कहाँ से लिया गया है, ये ये निकल के आया था, ठीक है, तो ये ब्रिटेन से लिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार जो फंडामेंटल राइट्स हैं हमारे संविधान के भाग तीन में, तो ये अमेरिका से लिए गए हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व, directive principle of state policy में आगे पढ़ाऊंगा आपको, ठीक है, ये आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं। आपात उपबंध, इमरजेंसी प्रोविजंस दिए गए हैं हमारे अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ, ठीक है, इसमें तीन सौ बावन से लेकर तीन सौ साठ तक ये जो है आपके जर्मनी से लिए गए हैं। संविधान संशोधन, किस प्रकार से हमारे संविधान में संशोधन हो सकता है, ठीक है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत, तो ये जो है संविधान संशोधन प्रक्रिया साउथ अफ्रीका से ली गई है। समवर्ती सूची, तीन प्रकार की सूचियाँ हमारी, ठीक है, राज्य सूची, संघ सूची और समवर्ती सूची, वो भी मैं आगे बताऊंगा। वो समवर्ती सूची ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। मूल कर्तव्य संविधान के भाग फोर ए में मूल कर्तव्य हैं जो कि सोवियत संघ से लिए गए हैं, यूएसएसआर, अभी उसका नाम रूस है, ठीक है, अगर रूस भी ऑप्शन में आता है तो सही माना जाएगा। तो ये थे संविधान के स्रोत जो कि बहुत इंपॉर्टेंट थे। आज का जो दोस्तों मैंने डिटेल में पढ़ाया है, थोड़ा जल्दी जल्दी करने की कोशिश की है, बट अगर इसने वीडियो पूरा देखा होगा, दो तीन बार देखो, बहुत सारे प्रश्न जो है इसमें परीक्षा में पूछे जाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो था। Thanks for watching दोस्तों, शेयर जरूर करो, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। Bye bye.